नमस्ते फ्रेंड्स, gardeningwithvandana में आपका स्वागत है और आज मैं आपको गार्डन का overview कराऊंगी। और ये टेरेस का overview है, छत पे जो पौधे मैंने रखे हुए हैं उनमें क्या चल रहा है इसको मैं दिखाऊंगी। और साथ के साथ ही नीचे का जो Garden Overview है वो अगले पार्ट में जाएगा क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आइए चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ से शुरू करती हूँ। और ये गुलदाउदियाँ हैं जिसमें कि कुछ में तो देखिए फूल भी आने लगे हैं और नीचे जो मैंने लगाए हुए हैं उसमें सब में फूल आ गए हैं, लेकिन जिसमें अभी कलियां हैं या हल्के फुल्के फूल खिलने शुरू हुए हैं, अभी जस्ट फ्लावरिंग शुरू हुई है। देखिए किसी किसी में हुई है और किसी किसी में ढेरों कलियां देखिए बनी हुई हैं। तो ये धीरे धीरे करके जैसे जैसे लगाए हुए रहते हैं और ये देखिए कितनी सारी कलियां इसमें आ गई हैं। तो ये मैंने गुलदाउदियाँ लगा रखी हैं। अब आगे देखते हैं। ये देखिए ये पूरी गुलदाउदी है। ये ग्लैडुलस के पौधे हैं फ्रेंड, और इसको मैंने आपको लगाना दिखिए दिखाया भी हुआ था और इसमें खाद भी कैसे देनी है वो भी दिखाया था। और देखिए अब इसमें कलियां आने लगी हैं। अब मुझे इस पर स्टिक लगानी पड़ेगी। देखिए ये इस तरह की स्पाइक निकलती है और इसी पे फूल लगते हैं। बुके में आपको अक्सर दिख जाते होंगे ग्लैडुलस के फूल। ये देखिए, और ये देखिए सब में लगभग ये स्पाइक आ गई है और इस पे ही फूल देखिए लगते हैं। और इधर मैंने रखे हुए हैं एक बहुत ही बहुत बड़ा प्लांटर नहीं है, लेकिन ये है कि देखिए कलियां कितनी आई हुई हैं। ये हिबिस्कस का प्लांट है। ये कुंदा का प्लांट है फ्रेंड। इस पे मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई हुई है, लेकिन प्लांट ये बहुत अच्छा होता है और इसको लगाने का एक सेपरेट वीडियो मैं बना दूंगी। और ये कुंदा इसको बोलते हैं, ये जैस्मीन की फैमिली का है और बड़े अच्छे इसके फूल आते हैं और ये सर्दियों में बहुत फूल आते हैं। और चूँकि ये 10 इंच के गमले में लगा हुआ है और परमानेंट प्लांट है, तो थोड़े ये जब बड़े प्लांटर में हो जाएगा तो इसमें बहुत सुंदर फूल आएंगे। यहाँ देखिए ये विंका कितने सुंदर खिले हुए हैं। इनका हालांकि मैं कोई केयर नहीं करती हूँ, बस ये ऐसे ही बकेट में लगे हुए हैं और चल रहे हैं। बस ये है कि थोड़ा पानी बस दे देती हूँ। और सारी ये कंपोस्टिंग वाली जो खाद बनती रहती है उसी के ऊपर मैंने ये लगाया हुआ है। और इसी के ऊपर ये देखिए इसमें गेंदे के भी पौधे लगे हुए हैं। तो कुछ ये प्लांट देखिए पुराने हो गए हैं, पुराने प्लांट ऐसे ही दिखते हैं मरे मरे से। ये है एक्जोरा। एक्जोरा के भी प्लांट थोड़े से अब डल होने लगे हैं क्योंकि विंटर के समय में इसमें बहुत अच्छे फ्लावरिंग नहीं होती, लेकिन तब भी फूल हल्के थोड़े बहुत हैं। इधर की फ्रेंड जो रो है वो सब कटिंग से लगे हुए ये सब जाफरी वैरायटी के गेंदे के फूल हैं और इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है। देखिए कुछ एक में घास भी निकल आई हैं और रोज़ इसमें से 20-25 फूल हम लोग पूजा के लिए भी ले जाते हैं। <clears throat> और आज भी मैं थाली ऊपर लेकर के आई हूँ। अभी वीडियो शूट करने के बाद मैं फूल तोड़ के ले जाऊंगी और इसी में से बहुत सारे फूल डेली के डेली निकलते रहते हैं। फिर भी देखिए फ्लावरिंग की कोई कमी नहीं है। और जो सूखे फूल हैं उनको हटाते रहना चाहिए, फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है।
गेंदे के पौधे में बहुत अच्छे फूल आते हैं और थोड़ा सा आप केयर करें तो ये लगभग पूरे साल चल जाते हैं। और मेरे यहाँ गेंदे के पौधे में पूरे साल फ्लावरिंग ऐसे ही होती रहती है। हाँ, ये है कि गर्मियाँ जब आती हैं तो इस तरह से बहुत सुंदर चटक रंग के फूल नहीं आते हैं। देखिए जैसे ये कितने ये खूबसूरत हैं, ये ऐसे नहीं आते हैं, थोड़े डल डल आते हैं, लेकिन जैसे ही फिर मौसम आता है फिर इनके फूल सुंदर हो जाते हैं। इधर देखिए ये गेंदे लगे हुए हैं और इनमें भी अच्छी खासी कलियां बनी हुई हैं। और ये क्राइसेंथेमम देखिए कितने सुंदर फूले हुए हैं। ये देखिए ये हिबिस्कस का प्लांट है फ्रेंड, ये वही वाला प्लांट है। इसकी मैं आप लोग को अपडेट नहीं दे पाई थी। इसमें मैंने खाद दी हुई थी, इसके सारे पत्ते पीले हो चुके थे और एकदम मरने की कगार पे था ये पौधा। और इसमें मैंने खाद दी थी, फर्टिल सब आपको बताया था ट्रीटमेंट की कैसे करना है। और अब देखिए इसमें मैं दिखाती हूँ, कलियाँ देखिए आने लगी हैं, वरना इसके पत्ते बिल्कुल वाइट से हो गए थे एकदम। ये देखिए कलियाँ आने लगी हैं अब। और ये केवल तभी का मैं फर्टिलाइज़र दी हुई हूँ। और देखिए इसकी पत्तियाँ भी खूब ग्रीन हो गई हैं और इसका लिंक मैं दे दूँगी, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं ये पहले प्लांट किस तरह से था। इधर देखिए ये नाग चंपा का पौधा लगा हुआ है और ये कनेर है, पीछे आलमंडा है और ये हिबिस्कस है। हिबिस्कस के फूल बहुत सुंदर इसके आते हैं, बहुत बड़े-बड़े फूल हैं और इसमें हल्का सा शेड भी रहता है येलो का। ये देखिए ये अभी कली है, अब ये फूल कल खिलेंगे और कली ही देखिए इतनी बड़ी है तो फूल बहुत बड़े इसके आते हैं। और ये हैं गुलाब के पौधे। गुलाब की मैंने देखिए बहुत सारी वैरायटी लगाई हुई है और बहुत ही सुंदर देखिए ये गुलाब खिलते हैं। ये भी मिनिएचर वैरायटी का ही है, गुलाब है, लेकिन यह है कि इसमें फूल थोड़े से बड़े ही आते हैं, चूँकि मैंने बड़ा प्लांटर दे दिया है इसलिए। और ये देखिए ये रोज़ के प्लांट, रोज़ के बहुत सारे पौधे मेरे यहाँ आपको मिल जाएंगे और <clears throat> बहुत फूल आते हैं देखिए ये गुलाब में। और ये मिनिएचर वैरायटी का ही पौधा है गुलाब का। और इसके फूल देखिए, ये देखिए इसके फूल कैसे गुच्छों में आते हैं और इसे कहीं चढ़ाया भी जा सकता है, ऐसे मुझे लग रहा है इसको देख करके कि जब ये बड़ा हो जाए तो स्टिक दे करके इसको और भी लंबा किया जा सकता है। ये देखिए बहुत फूल इसमें आते हैं, बहुत फूल, एकदम असंख्य फूल आते हैं, हज़ारों फूल से कम नहीं होते हैं एक बार में। और जब ये फूल थोड़े सूख जाएं ऐसे, ये देखिए ये सूख रहे हैं, तो अब मैं इसको एक एक करके देख करके पूरी प्रूनिंग करूँगी और प्रूनिंग थोड़ी नीचे से ही करूँगी ताकि इसमें और जो अच्छे फूल, क्वांटिटी इसकी अच्छी आए और क्वालिटी भी अच्छी रहे। और ये देखिए ये भी एक गुलाब का पौधा है, इसमें बहुत बड़े फूल नहीं आते हैं लेकिन फूल बहुत ज़्यादा आते हैं। ये देखिए ये देखिए थोड़े से ऑरेंज का लाइट डार्क का शेड रहता है और इसमें मैंने प्रूनिंग की थी तो देखिए इसमें खूब सारी बंच आई हैं, कलियाँ भर भर के देखिए आई हैं। बहुत प्यारे फूल आते हैं इस पर और ये पिंक वैरायटी के हैं, इसके भी फूल ये ऐसे कट करने हैं। ये जब भी मैं आती हूँ, एक ये भी बहुत बड़ा काम रहता है कि प्लांट्स की प्रूनिंग, ये बहुत ज़रूरी रहता है, तभी फूल अच्छे आ पाते हैं। और ये काफ़ी बड़ा काम होता है, अपने ज़्यादा पौधे लगा रखे हों तो। और ये आबरा का डाबरा, ये देखिए, इसको आबरा का डाबरा क्यों कहते हैं ये भी मैं आपको देखिए दिखाती हूँ। अब इसमें देखिए ये स्ट्राइप येलो येलो कलर की आई हुई है, ये देखिए, और सेम इसी के बगल का ये देखिए फूल है, इसमें नहीं आई हुई है, इसीलिए जादू जैसा ही काम करता है, इसीलिए इसका नाम शायद आबरा का डाबरा है। और ये देखिए दोनों एक साथ ही खिले हुए हैं, लेकिन दोनों के कलर में देखिए आप अंतर, एक में स्ट्राइप आई हुई है, एक में नहीं आई हुई है, ये देखिए। तो इसीलिए शायद इनको आबरा का डाबरा कहते हैं। और इसमें भी अब विंटर आ गया है तो जो फूलों का जो कलर होता है गुलाब के, वो बहुत निखर के आता है, वो देखने लायक होता है। और ये येलो गल, येलो गुलाब है और इसकी भी मैंने फूल हटाए थे, तो ये देखिए सब नई नई ब्रांचेज आई हैं और सब में अब फ्लावरिंग होगी। हालांकि इस प्लांट में बहुत ब्लाइंड शूट आते हैं और मुझे लगता है येलो कलर के जो पौधे होते हैं उसमें ज़्यादा ब्लाइंड शूट आते हैं। ब्लाइंड शूट पे मैंने वीडियो बनाई हुई है। और ये देखिए इस तरह से ही इस तरह के जो ब्रांचेज होती हैं उनको ही ब्लाइंड शूट कहते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस ये वाली शूट यहाँ निकल के आई है, लेकिन यह है कि इसमें आगे कुछ ब्रांच नहीं दिख रही है बढ़ती हुई। ये देखिए इसी को ही ब्लाइंड शूट कहते हैं। ये देखिए बिल्कुल कोई ब्रांच निकलने जैसी नहीं दिख रही है इसमें, इसको ही ब्लाइंड शूट कहते हैं। तो ये येलो कलर वाला जो ये पौधा है फ्रेंड, इसमें ब्लाइंड शूट आते हैं मेरे आ, मतलब मैंने बहुत इसको काटती रहती हूँ फिर भी आते हैं। और ये पिंक गुलाब का पौधा, इसमें भी बहुत बड़े बड़े फूल आते हैं और कलियां भी इसकी बहुत बड़ी होती हैं, ये देखिए। और एक अभी और मैं आपको दिखाऊंगी, पिंक कलर के ही फूल हैं और इतने बड़े आते हैं कि मैं भी बहुत आश्चर्यचकित हूँ कि बहुत ज़्यादा पुराना पौधा नहीं है, लेकिन फूल बहुत बड़े आए हुए हैं। अभी दिखाती हूँ, रोज़ का प्लांट है। और ये देखिए ये वाइट रोज़ का, और इसमें भी देखिए कलियां कितनी सारी भर भर के आई हैं। बस प्रूनिंग कर दी थी एक बार फूल आने के बाद, इसमें बहुत सारे फूल एक साथ आते हैं। और ये भी लाइट येलो कलर का rose प्लांट है और इसमें भी फूल बहुत अच्छे आते हैं, बहुत ज़्यादा आते हैं। और ये है अलमंडा का पौधा, इस पर कोई फूल अभी नहीं है। और ये एक्जोरा है, ये येलो कलर के एक्जोरा हैं, ये भी बड़े सुंदर इसके फूल हैं। अब हालांकि बहुत ज़्यादा पुराना पौधा नहीं है, ये लगभग एक साल हो गए हैं, लेकिन यह है कि अब बढ़ेगा ये तो और भी ज़्यादा, जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होंगी फूल उतने ही अधिक आएंगे, तो और भी सुंदर लगेगा ये। और फ्रेंड ये हैं रजनीगंधा के पौधे, और इसकी एक शॉर्ट वीडियो में आपको ट्रिक बताऊंगी कि इतना अच्छा मुझे वो लगा है कि वो बहुत लंबी वीडियो बनाने लायक तो नहीं है, शॉर्ट वीडियो में उसको मैं बताऊंगी। इसकी आ, कुछ ऐसे ट्रिक्स जो बहुत मज़ेदार हैं। और ये हैं वो, इसको सुगंधराज कहते हैं, रजनीगंधा का ये, सॉरी सुगंधराज इसको कहते हैं। और इसका और भी नाम है, एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है। इसमें बहुत सारी कलियां लगती हैं लेकिन गिर जाती हैं, अभी फूल मैंने नहीं देखे हैं इसमें। ये अपराजिता का पौधा है फ्रेंड, इसमें वाइट और ब्लू दोनों कलर के फूल आते हैं। और फूल देखिए वाइट वाले इस तरह के होते हैं और फूल इसमें अभी भी देखिए आ रहे हैं, कुछ एक फूल इस तरह से आते हैं, ये थोड़े सूखे फूल हैं। और ब्लू कलर के भी फूल इसमें आते हैं। ये देखिए कुछ फूल सूखे हुए हैं, इस तरह के ही फूल इसमें आते हैं। और ये है बुगनवेल। बुगनवेल को छत पे मैं जब से लगा दी हूँ ना तो धूप अच्छी मिलती है और ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। और एक नया प्लांट मैं अपने गार्डन का आपको दिखाती हूँ। ये है फ्रेंड गार्लिक वाइन। ये भी बहुत अच्छा प्लांट होता है और बिल्कुल इसमें कीड़े वगैरह नहीं लगते हैं। इवन ये पौधा जहाँ रहता है वहाँ कीड़े लगने भी नहीं देता है। इसमें से लहसुन की सी महक आती है, इसलिए इसे लहसुनिया बेल भी कहते हैं, गार्लिक वाइन इसको बोलते हैं। और इसके फूल बड़े सुंदर होते हैं, ये देखिए। और ये लता वाला पौधा है, आप इसको चढ़ा सकते हैं। ये वाइन है एक, और ये इसके दो पौधे हैं मेरे पास। ये देखिए इसके फूल पूरी तरह से जब छोटे रहते हैं तो बिल्कुल ब्लू कलर के रहते हैं, पर्पल कलर के सॉरी। और जब ये थोड़े खिलने लगते हैं तो लाइट लाइट कलर के देखिए ऐसे होते जाते हैं। बहुत सुंदर इसके फूल हैं। और पिछले साल ही मैंने इसको लगाया हुआ था, इस पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई थी लगाते समय, वो मैं दिखाऊंगी आपको। और ये देखिए अभी कितनी तेज़ी से ये फैल रहा है, बहुत सुंदर इसके फूल आए हुए हैं। और इस, इसका मैं लिंक दूंगी, बहुत छोटा सा पौधा मैं लेके आई थी और उस पर वीडियो भी बनाई थी, आप चाहें तो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में दूंगी। और ये देसी गुलाब के पौधे हैं फ्रेंड, ये बहुत अच्छा होता है। जो लोग बिगनर हैं, जो लोग ज़्यादा केयर नहीं कर सकते हैं, उनके लिए ये प्लांट है। और इसमें देखिए कितनी ढेर सारी कलियां और फूल आए हुए हैं। आज तो इसमें दो फूल हैं, वरना चार या पांच फूल डेली रहते हैं इसमें। एक गुलाब का पौधा देखिए ये है, और ये अभी खिला नहीं है, ये लाइट बादामी कलर का है, बहुत सुंदर इसके फूल भी आते हैं। अभी ये भी बहुत ज़्यादा पुराना नहीं, एक साल का प्लांट है। ये देखिए लाइट बादामी कलर के इसके फूल आते हैं, बहुत सुंदर। ये गुलाब के वो पौधे हैं जिसकी मैं बात कर रही थी फ्रेंड। ये बहुत बड़े इसके फूल हैं, बहुत ज़्यादा बड़े। देखिए मैं अपने हाथ में ले करके आपको दिखाती हूँ, ये कितना बड़ा है, ये बहुत बड़ा फूल है। और मुझे तो लगता है कि मेरे गार्डन का सबसे बड़ा ये फूल है। पिंक कलर के हैं और इसमें ये देखिए वाइट कलर के ऐसे पीछे से ऐसे वाइट पत्तियाँ पेटल हैं और भीतर से पिंक है। बहुत सुंदर इसके फूल हैं और बहुत सुंदर लग रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, ये था टेरेस का Garden Overview और नीचे के गार्डन का भी ओवरव्यू मैं कराऊंगी, उसमें भी बहुत सारे फूल खिले हुए हैं, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।